दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप लोक अदालत का टोकन कैसे जनरेट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बिना देर किए वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इसके साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले।
दोस्तों वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको टोकन जनरेट करने का लिंक मिल जाएगा, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। लिंक पे क्लिक करने के बाद दोस्तों इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा लोक अदालत का। तो दोस्तों टोकन जनरेट करने से पहले अगर आप चाहें तो ये भी चेक कर सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आपको यहाँ नीचे ब्लू कलर में लिखा हुआ दिख जाएगा click here to check court availability, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको ये लिखा हुआ दिख जाएगा कि कितने चालान की लिमिट है और यहाँ ग्रीन कलर में आपको अवेलेबल सीट दिख जाएंगी और यहाँ रेड कलर में आपको ये लिखा हुआ दिख जाएगा कि कितने चालान जो हैं वो बुक हो चुके हैं। ठीक है, और इधर इस साइड में आपको कोर्ट कॉम्प्लेक्स लिखा हुआ दिख जाएगा, यहाँ पे कोर्ट रूम लिखा हुआ दिख जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको पता लग जाएगा कि दोपहर से पहले यानी कि फर्स्ट मीटिंग में कितने चालान सेटल होंगे कौन से कोर्ट रूम में। यहाँ आपको नीचे 600 600 लिखा हुआ दिख जाएगा या इससे कम ज़्यादा भी हो सकता है। और अवेलेबल सीट कितनी है वो यहाँ पे आपको दिख जाएगी, ये वाला। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको अपने व्हीकल का रजिस्ट्रेशन नंबर भर लेना है। इसके बाद इस सेकंड वाले बॉक्स में आपको अपने व्हीकल के चेचिस नंबर के लास्ट के 5 डिजिट भर लेने हैं। अगर चेचिस नंबर आपको नहीं याद है तो आप इस वाले बॉक्स में इंजन नंबर के लास्ट के 5 डिजिट भर सकते हैं। चेचिस नंबर और इंजन नंबर दोनों नहीं भरने हैं, दोनों में से केवल एक ही भरना है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिखेंगे, पहला है नोटिस डिटेल का और दूसरा है चालान डिटेल का। तो अगर आपको नोटिस प्रिंट करना है तो फर्स्ट वाले पे क्लिक कर लेना है और अगर आपको चालान प्रिंट करना है तो आपको सेकंड वाले पे क्लिक कर लेना है। थोड़ा सा वेट करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ नीचे आपके व्हीकल के जितने चालान होंगे वो आपको दिख जाएंगे। तो इस गाड़ी के दो चालान हैं, पहला ये है और दूसरा ये है। अब अगर आपको इसे प्रिंट करना है तो यहाँ राइट साइड में आपको प्रिंट नोटिस लिखा हुआ दिख जाएगा, ये वाला, आपको इस पर क्लिक कर लेना है। प्रिंट नोटिस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों इस तरीके से एक छोटा सा पॉपअप ओपन हो जाएगा। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ फर्स्ट वाले पे क्लिक करके कोर्ट कॉम्प्लेक्स सेलेक्ट कर लेना है। तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से सारे कोर्ट यहाँ पे आ जाएंगे। तो जो भी कोर्ट आपके नज़दीक में हो या आप जहाँ जाना चाहते हैं वो कोर्ट आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ थर्ड वाले पे क्लिक करके आपको ये सेलेक्ट कर लेना है कि आप फर्स्ट मीटिंग में जाएंगे या सेकंड मीटिंग में। तो अगर आपको फर्स्ट मीटिंग में जाना है तो आपको ये फोरनून 10 AM वाला सेलेक्ट कर लेना है और अगर आपको सेकंड मीटिंग में जाना है तो ये आफ्टरनून 2 PM वाला आपको सेलेक्ट कर लेना है। सब कुछ सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अवेलेबिलिटी लिखी हुई दिख जाएगी। ठीक है, इसके बाद यहाँ से आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है, थोड़ा सा वेट करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कोर्ट सेलेक्टेड सक्सेसफुली लिखा हुआ दिख जाएगा और यहाँ नीचे आपको प्रिंट का भी ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको यहाँ प्रिंट पे क्लिक कर लेना है।
और प्रिंट पे क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपका नोटिस जो है वो आ जाएगा। आपको यहाँ प्रिंट पे क्लिक करके इसका प्रिंट आउट ले लेना है। और तो दोस्तों इस तरीके से आप आसानी से लोक अदालत का टोकन जनरेट कर सकते हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपकी पूरी मदद करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि और लोगों को भी जानकारी मिले। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में किसी दूसरे टॉपिक के साथ। नमस्कार।